Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है गुलाब का पौधा। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि गुलाब के पौधे के ऊपर आप मैक्सिमम फ्लावरिंग, ज़्यादा से ज़्यादा फूल कैसे ले सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको इसके ऊपर लेनी पड़ेगी मैक्सिमम ग्रोथ। ज़्यादा नई ग्रोथ आप अपने गुलाब के पौधे के ऊपर इस समय कैसे ले सकते हैं। ये जो टाइम है फरवरी का महीना, फरवरी का महीना ऑलमोस्ट निकल चुका है और इसके बाद शुरू होगा मार्च का महीना। तो मार्च का महीना भी काफ़ी बढ़िया टाइम है गुलाब के पौधे को घना बनाने के लिए, इसके ऊपर मैक्सिमम ग्रोथ लेने के लिए। इस टॉपिक पर मैं पहले ही आपके साथ दो वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, जो कि आपने देखा होगा। अगर नहीं देखा होगा तो आप दोनों वीडियो को भी देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाकर के। आज का वीडियो थोड़ा सा अलग है बाकी दोनों वीडियो से जो मैंने पहले आपके साथ शेयर किया था। आज का जो हमारा वीडियो है इसको मैंने दो भागों में डिवाइड किया है। पहले भाग में मैं आपको बताऊंगी कि मैक्सिमम ग्रोथ हमको कैसे लेनी है और दूसरे भाग में मैं आपको बताने वाली हूँ कि गुलाब के पौधे के ऊपर चमकदार पत्तियाँ आपको कैसे मिलेंगी। काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि हमारे पत्ते चमकदार नहीं है और बहुत ही डल हैं, मुरझाए हुए से दिखाई देते हैं। इसके साथ ही मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि गुलाब के पौधे में जब नए पत्ते आते हैं तो इनका रंग आपको कुछ लाल रंग का क्यों दिखाई देता है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप, इन दोनों ही चीज़ों के लिए अगर आपको अपने गुलाब के पौधे पर अच्छी ग्रोथ चाहिए और चमकदार पत्ते चाहिए तो कौन सा वो Homemade Fertilizer है जो कि गुलाब के ऊपर अगर आप इन दो महीनों में देंगे तो आपको बहुत अच्छी ग्रोथ के साथ साथ जो नए पत्ते पौधे के अंदर निकल कर आएंगे बहुत ही हेल्दी होंगे, हरे रंग के और चमकदार होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आगे बढ़ाते हुए जो सबसे पहला भाग है जिसमें कि आपको अपने गुलाब के पौधे के ऊपर मैक्सिमम ग्रोथ, ज़्यादा से ज़्यादा नई ग्रोथ लेने के लिए क्या-क्या करना है, तो सबसे पहले मैं शॉर्ट में ही इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। जो पहला टिप है वो है इसकी प्रूनिंग। प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। प्रूनिंग यानी कि कटाई छटाई। तो थोड़ी सी ऊपर ऊपर से आप अपने पौधों की कटाई ज़रूर कर दीजिए। जैसे ही आप कटाई करोगे आप देखोगे कि ज़्यादा नई ब्रांच नीचे से निकल करके आने लग जाती है, क्योंकि जो गुलाब का ग्रोथ हार्मोन है वो बहुत ही तेज़ी से काम करना शुरू कर देता है जैसे ही आप इसके टिप को काटते हो। ज़्यादा नई ब्रांच के साथ साथ इस पौधे के अंदर जिसमें भी आप प्रूनिंग करोगे तो बेसल शूट्स आने के चांस भी बढ़ जाते हैं। बेसल शूट्स वो हैं जो एकदम नीचे से निकल करके आते हैं पौधे में और ये पौधों को आगे जा कर के घना बनाते हैं। दूसरा पॉइंट, जैसे जैसे आपका गुलाब का पौधा नई ग्रोथ निकालना शुरू करता है तो आप इसकी जो पुराने पत्ते हैं उनको हटाते जाना। जैसे जैसे आप पुराने पत्ते हटाते जाओगे तो पौधे में नई ग्रोथ आने की जो संभावना है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। पौधा जो है एक्टिवेट होता है और नई ब्रांच को निकालने के लिए, क्योंकि जब पौधे में पत्ते नहीं रहते हैं तो पौधे को खाना बनाने के लिए पत्तों की ज़रूरत होती है। पौधा मोटिवेट करता है ब्रांच को तेज़ी से नई ग्रोथ निकालने के लिए।
तीसरा पॉइंट, गुलाब के पौधे की मिट्टी में आप बीच बीच में 10 दिन में 15 दिन में थोड़ी थोड़ी सी गुड़ाई ज़रूर कर लेना। गुड़ाई करने से मिट्टी के अंदर एरेशन बना रहता है, ऑक्सीजन का संचार प्रॉपर रहता है, जिससे जड़ें काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करेंगी इन महीनों में। जड़ों की ग्रोथ जितनी अच्छी होगी मिट्टी में, पौधा ऊपर उतनी ही ज़्यादा मात्रा में नई ब्रांचेस को निकालेगा। इसके बाद चौथा पॉइंट, जिस भी पौधे में आपने ये सारे काम किए हैं, प्रूनिंग करी है, फर्टिलाइज़र दे दिया है और पौधे के अंदर हल्की हल्की सी नई नई ग्रोथ आनी शुरू हो गई है, तो आप इसको अच्छी धूप वाली जगह पे रखना, यानी ऐसी जगह पर जहाँ पे पूरे दिन की धूप इसको मिले। जितनी ज़्यादा धूप इसको मिलेगी ये उतनी ही तेज़ी से ग्रोथ करेगा। जो नए शूट्स निकल कर आएंगे वो उतनी ही तेज़ी से नई ब्रांचेस में कन्वर्ट हो जाएंगे, कलियाँ बनाएंगे और फ्लावरिंग करेंगे। इसके बाद पांचवा पॉइंट, फर्टिलाइज़र। वो कौन से फर्टिलाइज़र हैं जो गुलाब के पौधे में ज़्यादा नई ग्रोथ के लिए, मैक्सिमम ब्रांचेस के लिए मदद करते हैं निकालने में। इसमें आता है सबसे पहला नाइट्रोजन, दूसरा है फास्फोरस और तीसरा है कैल्शियम। तो आगे इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो फर्टिलाइज़र जिससे सारी की सारी चीज़ें गुलाब के पौधे को मिल जाएंगी। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, ये जो पहला पार्ट था कि ज़्यादा ग्रोथ हमें कैसे लेनी है, इसके लिए पांच टिप्स मैंने आपके साथ शेयर किए। आगे का जो दूसरा भाग है इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि पत्तों को चमकदार आपको कैसे बनाना है। वो कौन से फर्टिलाइज़र हैं, वो कौन सा खाद है जो पत्तों के अंदर चमक लाता है और पत्ते आपके ज़्यादा गहरे रंग के हरे और हेल्दी दिखाई देते हैं। लेकिन सबसे पहली चीज़, गुलाब के पत्ते जब नए शूट्स निकालता है तो इसके पत्ते लाल कलर के क्यों होते हैं? आपने देखा होगा पत्ते लाल कलर के, डार्क पिंक कलर के या फिर कुछ बैंगनी रंग के होते हैं। इसके पीछे क्या कारण है? फ्रेंड्स, ये पत्तों के अंदर कुछ रासायनिक कारण है जिसकी वजह से होता है। आपको पता है कि जो पत्तों का हरा रंग है वो क्लोरोफिल के कारण होता है। पत्तों के अंदर क्लोरोफिल होता है जिससे पत्तों का रंग हरा दिखाई देता है। लेकिन जैसे ही गुलाब नए शूट्स निकालता है, नई ब्रांचेस निकालता है, तो शुरुआत में जो इसके पत्ते हैं आपको लाल कलर के, बैंगनी रंग के या फिर डार्क पिंक कलर के दिखाई देंगे। ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर जो स्टार्टिंग में पिगमेंट पाया जाता है वो होता है एंथोसाइनिन या फिर कैरोटीनॉइड। लेकिन जैसे ही ये पत्ते पुराने होते चले जाते हैं, अपने अंदर ज़्यादा खाना बनाना शुरू कर देते हैं, तो ये जो पिगमेंट है जिनका मैंने आपको नाम बताया कैरोटीनॉइड और एंथोसाइनिन, ये धीरे-धीरे क्लोरोफिल में कन्वर्ट हो जाते हैं। क्लोरोफिल में बदलने के कारण जो नीचे की पत्तियां हैं, पुरानी पत्तियां हैं, आपको हरी दिखाई देंगी और जो ऊपर की नई पत्तियां निकल कर आएंगी ये आपको लाल दिखाई देंगी, क्योंकि इनका पिगमेंट अलग है। इन्होंने अभी पूरी तरीके से अपने अंदर खाना बनाना शुरू नहीं किया और जैसे ही इनको अच्छी धूप मिलनी शुरू हो जाती है ये अपने अंदर खाना बनाना शुरू कर देते हैं। फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस शुरू होता है, क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ती है, तो पौधे का जो पत्ते हैं वो अपने रंग को बदलना शुरू कर देते हैं और पुराने पत्ते आपको हरे रंग के दिखाई देंगे और जो नए पत्ते हैं वो आपको लाल रंग के गुलाब के पौधे में दिखाई देंगे। खासतौर पे ये जो कंडीशन है ये गुलाब के पौधे में आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलती है।
फ्रेंड्स, इस पॉइंट को मैंने आपको इतना डिटेल में इसलिए समझाया है क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि गुलाब के पौधे के ऊपर लाल पत्ते कैसे लेने हैं। तो ये एक नेचुरल प्रोसेस है, आप इसको खुद से नहीं ले सकते हैं। जैसी कंडीशन आपके पौधे को मिलती है वैसा ही आपका पौधा ग्रोथ करता है। और अगर इसके अंदर अच्छी मात्रा है सभी खाद की, सारे न्यूट्रिशन, स्पेशली सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स अगर आपके पौधे के अंदर हैं तो आपका पौधा स्टार्टिंग में जो शूट्स निकालेगा वो काफ़ी चमकदार और लाल रंग के निकल करके आते हैं। अब यहाँ पर तीन फर्टिलाइज़र ऐसे हैं जो मुख्य भूमिका निभाते हैं पत्तों को चमकदार बनाने के लिए, पत्तों का हरा रंग बनाने के लिए। इसमें जो तीन चीज़ें हैं, सबसे पहले नंबर पे आता है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन अच्छी मात्रा में है तो पत्ते आपके हेल्दी और हरे रंग के दिखाई देंगे। दूसरे और तीसरे नंबर पे है मैग्नीशियम और आयरन। तो अगर आपके पौधे के अंदर अच्छी मात्रा में मैग्नीशियम और आयरन है तब भी आपको अपने पौधे के जो पत्ते हैं वो चमकदार और गहरे हरे रंग के मिलेंगे। लेकिन अगर इनमें से किसी भी चीज़ की कमी आपके पौधे के अंदर बनी हुई है किसी भी कंडीशन में, तो आपके जो पौधे के पत्ते वे मुरझाए हुए से पीले रंग के आपको दिखाई देंगे। दूसरी चीज़, ऐसे पौधों के अंदर फ्लावरिंग भी कम होती है। फ्रेंड्स, इन सारी ही कमी को पूरा करने के लिए अगर मैग्नीशियम की कमी है, आयरन की कमी है, तो मैं हमेशा आपको ये सजेस्ट करती हूँ कि आप महीने में एक बार सीवीड का फर्टिलाइज़र अपने गुलाब के पौधे में ज़रूर डालें। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास सीवीड फर्टिलाइज़र घर में अगर अवेलेबल नहीं है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा फर्टिलाइज़र जो कि हमारे गुलाब के पौधे में उसकी ग्रोथ को बढ़ाएगा। उससे हमारे पौधे को नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाशियम के अलावा मैग्नीशियम और आयरन भी बहुत अच्छी मात्रा में मिलेंगे। साथ में और भी बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिल जाएंगे जो कि पौधे की ग्रोथ में, इसकी फ्लावरिंग में और पत्तों के चमक को बनाने में पौधे की मदद करते हैं। वो फर्टिलाइज़र क्या है, इसको आप बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो फर्टिलाइज़र है ये सीवीड का काम करेगा आपके पौधे के ऊपर। इसके साथ ही जो सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जैसे कि नाइट्रोजन, पोटाशियम, फास्फोरस, ये बहुत अच्छी मात्रा में मिल जाएंगे। इसके अलावा कैल्शियम, आयरन और मैग्नीशियम, इसके साथ सल्फर, कॉपर और भी कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि इस फर्टिलाइज़र से आपको मिलेंगे। और इसको बनाने के लिए जो सबसे पहली चीज़ हमने ली है यहाँ पर, ये है प्याज का छिलका। ऊपर का जो सूखे हुए प्याज के छिलके हैं इसको आपको लेना है। ये बहुत ही बढ़िया सोर्स होता है आयरन का और मैग्नीशियम का। और इसके साथ जो दूसरी चीज़ हम यहाँ पे ले रहे हैं ये है केले का छिलका। केले के छिलके को आप एक आध दिन के लिए धूप में रख देना ताकि जो इसका मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। बिल्कुल गीले केले के छिलके आप मत लेना, अगर आपके पास एकदम सूखे हुए छिलके हैं तो आप उसको भी ले सकते हैं। तीसरी जो चीज़ हमने यहाँ पे ली है ये है अंडे का छिलका। ये भी अक्सर हमारे घर में मिल जाता है, तो जो लोग अंडे खाते हैं यहाँ पर अंडे को आप इसके अंदर ऐड कर दो। ये जो छिलके मैंने केले के लिए थे ये है चार से पाँच, जो मैंने प्याज के छिलके लिए हैं ये दस बारह प्याज के छिलके थे। और ये जो अंडे के छिलके आप देख रहे हैं ये है चार पाँच अंडे के छिलके जिसको मैंने अच्छे से तोड़ लिया है पहले।
केले के छिलके में भी आपको मैग्नीशियम, कैल्शियम और आयरन मिल। कम लोगों को पता है कि केले के छिलके से हमें पोटाशियम तो बहुत अच्छी मात्रा में मिलते हैं, लेकिन ये सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी मिल जाते हैं। अब यहाँ पर जो चौथी चीज़ मैं ले रही हूँ ये है कॉफ़ी पाउडर। ये कॉफ़ी पाउडर का पाउच है जो कि मुश्किल से दो रुपये का मिलेगा आपको। अगर आपके पास कॉफ़ी पाउडर का डब्बा है, पाउडर रखा हुआ है, तो आप नाप करके एक चम्मच इस फर्टिलाइज़र में डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो पाउच लिया है क्योंकि एक पाउच में लगभग आधे चम्मच के बराबर ही पाउडर निकलता है। फ्रेंड्स, ये जो कॉफ़ी पाउडर है इससे बहुत अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन मिलेगा आपके पौधे को। तो नाइट्रोजन की कमी से कभी भी आपके पौधे की जो पत्तियाँ हैं वो बेजान या फिर डल नहीं होंगी। ये नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए सबसे बढ़िया सोर्स है और मात्र दो रुपये का है। बहुत ज़्यादा खर्चा भी करने की ज़रूरत नहीं है, एक पाउच आपको दो रुपये का पड़ेगा। इसके अलावा ये जो कॉफ़ी पाउडर है, कॉफ़ी पाउडर के अंदर आपको कैल्शियम और मैग्नीशियम भी नेचुरल तरीके से मिल जाएगा। ये कैल्शियम और मैग्नीशियम का भी नेचुरल सोर्स है। तो यहाँ पर जो लोग भी अंडे नहीं खाते हैं तो आप अंडे को यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। अंडे को आप मत भिगोना इस फर्टिलाइज़र के अंदर। आप बस बाकी के जो ये तीन फर्टिलाइज़र हैं, प्याज के छिलके, केले के छिलके और कॉफ़ी पाउडर, ये काफ़ी हैं, ये भी सफिशिएंट है। ये सारे ही न्यूट्रिशन को पूरा कर देंगे आपके पौधे के अंदर। लेकिन फिर भी आपको कहीं कोई डाउट है तो आप एक चौक का छोटा सा टुकड़ा पीस करके इस फर्टिलाइज़र के अंदर मिला सकते हैं, वो कैल्शियम की कमी को पूरा कर देगा आपके पौधे के अंदर। लेकिन ये जो फर्टिलाइज़र है इसको हम पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हैं और आप चौक का इस्तेमाल सिर्फ महीने में एक बार ही अपने पौधे के अंदर करें, इससे ज़्यादा आप ना करें क्योंकि चौक बहुत तेज़ी से मिट्टी को एल्कलाइन बनाता है। एल्कलाइन प्रॉपर्टी जो है वो एग सेल्स में भी पाया जाता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करता है। अभी ये दूसरा दिन है, यानी एक दिन के लिए कम से कम आपको भिगो करके रखना है। अगले दिन आपको कुछ इस तरीके का लिक्विड फर्टिलाइज़र मिल जाएगा। आपको सिर्फ एक ही दिन के लिए भिगोना है, इसको बहुत ज़्यादा दिन के लिए भिगो करके नहीं रखना है। अब इसको हम पहले छान लेंगे और छानने के बाद जितना लिक्विड आपको मिलेगा इसका डेढ़ से दो गुना और ज़्यादा पानी आपको मिलाकर इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल अपने पौधे के अंदर करना है। फ्रेंड्स, ये जो मटेरियल बच गया है इसको अभी आप फेंकना मत, एक दिन के लिए आप और इसको पानी में भिगो करके रख दो। आप एक दिन से ज़्यादा भी इसको रख सकते हैं। और ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र बनेगा इसको छानने के बाद आप इसके अंदर कोई और पानी मत मिलाना क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र नहीं है। अगर हम एक परसेंट इनके अंदर पानी ना भी मिलाएं तब भी ये हमारे पौधे को किसी भी तरीके का नुकसान नहीं करते हैं क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र नहीं है, किसी भी तरीके का कोई केमिकल नहीं है इसके अंदर। लेकिन क्योंकि मैंने इसको एक दिन के लिए भिगो के रखा था, लेकिन फिर भी आपको डाउट है कि कहीं आपका जो फर्टिलाइज़र है पौधे को नुकसान ना करे, तो डेढ़ से दो गुना पानी जितना कि हमारा लिक्विड बन के तैयार हुआ था, उसका डेढ़ से दो गुना पानी आपको मिलाना है। और इसके बाद आपको अपने गुलाब के पौधों में जितने भी पौधे हैं आपके पास सबको दे देना है। ये एक कंप्लीट फर्टिलाइज़र है, बेस्ट Homemade Fertilizer है गुलाब के पौधे के लिए। और पंद्रह दिन में एक बार आपको इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करना है। और आप यकीन मानो कि आपके पौधे के अंदर किसी भी तरीके का किसी भी न्यूट्रिशन की कमी नहीं आएगी। नाइट्रोजन, पोटाशियम, फास्फोरस तो मिलेगा ही, और जितने भी सी वीड से हम फर्टिलाइज़र हमारे पौधे को देना चाहते हैं, जैसे कि आयरन और मैग्नीशियम, स्पेशली आयरन और मैग्नीशियम की कमी ही पत्तों को बेजान बनाती है, तो ये कमी आपके पौधे में पूरी हो जाएगी अगर आप इस फर्टिलाइज़र को पंद्रह दिन में एक बार अपने गुलाब के पौधों में देते हैं। देने का तरीका आप ध्यान रखें कि हमेशा आप मॉइस्ट मिट्टी में देना, बहुत गीली मिट्टी में कभी भी इस फर्टिलाइज़र को मत देना। इसको देने के बाद आप मिट्टी को तब तक पानी मत देना जब तक ये मिट्टी ड्राई ना हो जाए। जितना भी फर्टिलाइज़र आपने दिया है इसको टाइम लगेगा जड़ों को अच्छे से एब्जॉर्ब करने में। एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र भी आपको नहीं देना है कि छेद से बाहर निकलने लगे, आपको बस इतना दे देना है ताकि नीचे तक जो मिट्टी है अच्छे से गीली हो जाए। फ्रेंड्स, ये फर्टिलाइज़र पंद्रह दिन में एक बार अपने गुलाब के पौधे में आप इस्तेमाल करके देखो, सिर्फ दो बार इस्तेमाल करने मात्र से ही आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। बहुत अच्छी ग्रोथ के साथ साथ आपको अपने पौधे के जो पत्ते हैं वो बहुत ही चमकदार मिलेंगे। आपका पौधा फ्लावरिंग भी बहुत बढ़िया करेगा। अगर फ्लावरिंग नहीं कर रहा था तो आगे फ्लावरिंग करने लगेगा, ग्रोथ भी करने लगेगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.